नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कल से जो नया हफ्ता स्टार्ट हो रहा है, नया वीक स्टार्ट हो रहा है, उसमें मार्केट कैसा बिहेव करता है। और अब जो मार्केट की कंडीशंस है वो थोड़ी सी चेंज होने वाली है, क्योंकि अब हम कह सकते हैं हम इलेक्शंस के जो ड्यूरेशन है उसके अंदर जाने वाले हैं, क्योंकि 19 से इलेक्शंस स्टार्ट हैं और फिर हमारा जो आउटकम आएगा I think जो 3 जून या 5 जून के आसपास आएगा। तो अब जो मार्केट की सिचुएशन होगी वो थोड़ी सी डिफरेंट होगी जो अभी तक थी। प्लस ग्लोबल मार्केट थोड़े से करेक्शन में आया है यूएस इन्फ्लेशन बढ़ने के बाद, तो कह सकते हैं थोड़ा सा अब एटमॉस्फेयर चेंज हो रहा है। तो इस एटमॉस्फेयर में हमें क्या चीज़ पे ध्यान रखना है उस चीज़ को हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक ओपिनियन लेना चाहता हूँ। कुछ मैं प्लान कर रहा था in the form of learning video, paid learning video, तो अगर आप लोग उस चीज़ पे एग्री होंगे तो मैं बनाऊंगा, अदरवाइज़ नहीं बनाऊंगा। इसमें सीखने को क्या मिलेगा आपको, सिंपल सी चीज़ है, ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पे क्या है कि जैसे कि हमारा जो बीस हज़ार से पाँच लाख की जो जर्नी थी, उस स्ट्रेटेजी के इम्पॉर्टेंट पॉइंट, इम्पॉर्टेंट पॉइंट का मतलब ये है कि कौन सी स्ट्रेटेजी यूज़ करी थी। जैसे हम 1 मिनट हाई और लो की स्ट्रेटेजी को यूज़ करते हैं, कब कौन सा टारगेट हम लेते हैं, 90% ऑफ ट्रेडिंग कहाँ पे क्लोज हो जानी चाहिए, ये इस चीज़ के अंदर बताया जाएगा। इंपॉर्टेंट टारगेट, जैसे मैंने बताया कि कौन से आपको इंपॉर्टेंट टारगेट है जिसमें आपको ट्रेड करना ही करना चाहिए, वो टारगेट लेना ही चाहिए। हाई रिस्क ट्रेड कौन सी हो सकती हैं, आपकी कैपिटल कितनी होनी चाहिए, जैसे कि कैपिटल के बारे में मैं बताता हूँ, बीस हज़ार, तीस हज़ार, आप वो कैपिटल चूज़ कर सकते हो, कैसे चूज़ करनी है, ये सारी चीज़ें इसके अंदर बताएंगे। इसके बाद जो होगा वो ये है इम्पोर्टेंट कि यहाँ पे बेसिकली ये जो सिचुएशन है मार्केट की वो बहुत अच्छी है, क्योंकि इलेक्शन काफ़ी दिन बाद आते हैं। ऐसा नहीं है कि इलेक्शन बहुत, मतलब इवेंट मार्केट में बहुत फ्रीक्वेंट नहीं आते। जैसे एक इवेंट बजट होता है, इलेक्शंस होते हैं या फिर आपकी पॉलिसी होती है। तो मेन जो सबसे बड़ा इवेंट होता है वो इलेक्शन का ही देखा जाता है, क्योंकि ऑलमोस्ट 4 साल 5 साल बाद आता है वो। तो कहीं ना कहीं वहाँ पे मार्केट का जो एक फोकस होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में होता है। तो जैसा कि अभी आजकल आप देख रहे होगे कि कभी मिड कैप में 1 रुपये का ऑप्शन 200 पहुँच जाता है, कभी 3 रुपये का ऑप्शन 300 पहुँच जाता है। कभी आपने देखा होगा कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में सेंसेक्स में ही आपका 30 रुपये का ऑप्शन 500 पहुँच गया था। तो आप ये चीज़ कैसे पकड़ सकते हो? हालांकि इसमें एक्यूरेसी बहुत कम होती है, लेकिन अगर आपने मान लीजिए 20 में से अगर एक बार भी पकड़ लिया तो भी आप बहुत अच्छा Profit कमा सकते हो। रिस्क इसमें कैसे लेना है, कैसे डिफाइन करना है, तो ये बेसिकली इसका जो नाम दिया है वो big jackpot strategy for the election month. मतलब जो मेरा एक्सपेक्टेशंस है कि कल से लेके टिल 5 जून तक कम से कम आपको इस टाइप के जो डेज़ हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ कि पाँच का तीन सौ हो गया, एक का सौ हो गया, एक का डेढ़ सौ हो गया, कम से कम अगर मैं अंदाज़ा लगाऊँ तो करीब करीब दस से बारह ट्रेडिंग सेशन आपको ऐसे मिल सकते हैं। टोटल अराउंड अगर हम देखे जाए तो करीब थर्टी ट्रेडिंग सेशन होंगे, thirty two, thirty five trading session होंगे। उसमें करीब करीब आपके दस से बारह ट्रेडिंग सेशन ऐसे हो सकते हैं जिसमें कि ऑप्शन तीन रुपये का ऑप्शन तीन सौ पहुँच जाए, दस रुपये का ऑप्शन पाँच सौ पहुँच जाए। तो वो एक अपॉर्चुनिटी आप ग्रैब कर सकते हो। कैसे ग्रैब करनी है उसका थोड़ा सा मैं आपको बता सकता हूँ इसमें, जो कि आपको हेल्प कर सकता है। जैसे कि स्ट्रेटजी एंड फाइंडिंग ट्रेड, किस तरीके से ये स्ट्रेटजी बनी है और फाइंडिंग कैसे आप ट्रेड फाइंड करोगे, रिस्क पर ट्रेड आप कितना लेना चाहते हो, कितना ले सकते हो, वो सारी चीज़ें इसमें बताई जाएगी। टारगेट डिसाइड, जैसे कि मैंने बोला कि पाँच का तीन सौ हो सकता है तो आप पाँच का तीन सौ टारगेट लगाओ, तीस का तीन सौ हो सकता है तो अगर बड़ा इंडेक्स है just like a Sensex, bank Nifty, तो आप यहाँ पे तीन सौ टारगेट लगाओ, ठीक है। कौन कौन से इंडेक्स में आपको ट्रेड करना ही करना है कि जस्ट लाइक जैसे फिर निफ्टी हो गया, मिड कैप निफ्टी हो गया, कौन सा इंडेक्स आप चूज़ करो जिसमें आपको ट्रेड करना ही करना है, कब करना है, क्या पैटर्न देखना है, वो चीज़ मैं आपको इस पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी में आपको बताऊंगा। बेसिकली ये दोनों पेड वीडियो होने वाले हैं। बेसिकली ये दोनों पेड होंगे, ये कोई फ्री नहीं है, ये पेड है। अगर आप बोलोगे तो मैं आप बनाऊंगा, अदरवाइज़ कोई मेरा इतना मूड नहीं है, क्योंकि मेरे को लग रहा है कि इलेक्शन मंथ स्टार्ट होने वाला है और ये मंथ काफ़ी हद तक कह सकते हैं जो रेस्ट ऑफ द अप्रैल और मई का मंथ जो होगा वो काफ़ी हद तक एक अच्छा महीना जा सकता है अगर आप थोड़ा सा अलर्ट होकर काम करो इसमें, क्योंकि इसमें थोड़े से बड़े मूवमेंट आ सकते हैं। जो कंसोलिडेशन मार्केट में चल रहा था अपसाइड का वो थोड़ा सा ख़त्म हो सकता है और जो वॉलेटिलिटी है वो दोबारा से मार्केट में लौट के आ सकती है, जिसकी वजह से जो ऑप्शन बायर को प्रॉफिट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। अब पेमेंट की बात कर लेते हैं तो इन जो बेसिकली ये पूरे कंसेप्ट का अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कि जैसे कि ये वीडियो और ये वीडियो, जितने भी इसमें वीडियो होंगे, दो तीन चार वीडियोस होंगे, उनकी टोटल कॉस्ट जो होगी वो अराउंड पंद्रह सौ रुपये, क्योंकि आपको पता है कि मैं यही नॉर्मल कॉस्ट रखता हूँ, हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ, अठारह सौ, यही सिंपल सा कंसेप्ट है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ का बेनिफिट उठा सकें। यहाँ पे मैं अगर कॉस्ट ज़्यादा रख दूंगा तो फिर जाहिर सी बात है मैक्सिमम लोगों तक नहीं जा पाएगा। पंद्रह सौ रुपये सिंपल सी कॉस्ट इसलिए है ताकि जो एक फिल्ट्रेशन है कि जो लोग मतलब फ्री में सब कुछ चाहते हैं और मार्केट में ऑलमोस्ट शॉर्टकट से पैसा कमाना चाहते हैं, सिर्फ उनका फिल्ट्रेशन का ये प्रोसेस है जिसमें कि जो कॉस्ट रखी है वो पंद्रह सौ रुपये रखी है और पेमेंट डिटेल्स आपकी यही रहेंगी। तो बेसिकली अभी ये वीडियो बने नहीं है, आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके मेरे को बताइएगा कि ये वीडियोस चाहिए आपको या नहीं चाहिए। अगर अगर ज़्यादातर कमेंट्स आ जाते हैं, मान लीजिए पचास सौ कमेंट आ जाते हैं कि हाँ हमें बना के दे दो, तो मैं बनाऊंगा, अदरवाइज़ मैं इसको अवॉइड कर दूंगा क्योंकि ये वीडियोस अभी बने नहीं हैं। आप कमेंट्स देख के मैं देखूंगा कि हाँ ठीक ठाक से कमेंट हैं यहाँ पे, तो मैं ये डेफिनेटली आपको दो तीन दिन में बना के दे दूंगा, मतलब टिल ये संडे आने से पहले आपको बना के दे दूंगा, ताकि आप थोड़ा सा फोकस करना स्टार्ट कर दो और कौन से इंपॉर्टेंट टारगेट हैं जिनके लिए आपको ट्रेड करना ही करना है और वहाँ पे आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी अपने अकाउंट को ग्रो करने के लिए मिल सकती है।
ऊपर का तो आपको पता ही है कि पाँच बीस हज़ार से पाँच लाख हमने करीब आठ महीने में बनाए थे टोटल। अगर हम जैसे कि इसमें अगर हम Profit और लॉस की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये कुछ मैं एक्सेल शीट बना रहा था, ठीक है। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे तो हमने स्टार्टिंग करी थी जुलाई से, जुलाई हमें Profit हुआ, अगस्त हमें Profit हुआ, सितंबर में Profit हुआ, अक्टूबर में हमें लॉस हुआ, नवंबर में लॉस हुआ, दिसंबर में लॉस हुआ, जनवरी में सबसे बड़ा Profit हुआ जनवरी में, और फरवरी में भी करीब करीब उसी के बराबर का हमें Profit मिला। तो बेसिकली इन तीन महीने में लॉस क्यों हुआ और ये बचे कुछ महीनों में Profit क्यों हुआ, क्या रीज़न था, कब आपको अपनी ट्रेड को कम करना है, कब ट्रेड बढ़ानी है, कब आपको फुल डे ट्रेड करना है, कब आपको जल्दी स्क्रीन बंद कर देनी है, ये सारी चीज़ें इसके अंदर मैं बताने की कोशिश करूँगा। जितना मेरे को समझ में आया छोटी कैपिटल से काम करने का बेनिफिट कैसे मिलता है, वो सारे पॉइंट मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। तो अगर आप इस चीज़ पे एग्री होते हो कि आप पंद्रह सौ रुपये पे करके ये वीडियो ले सकते हो तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बता दीजिएगा यस मैं ले सकता हूँ। और अगर कोई और एडिशनल आपका सजेशन हो तो वो भी आप इसमें बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स पे। अब हम बात कर लेते हैं एनालिसिस की, क्योंकि वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है, देखो एनालिसिस स्टार्ट करने से पहले ग्लोबल मार्केट कह सकते हैं कि एक करेक्शन मोड में आते हुए दिखाई दी है, क्योंकि वहाँ पे क्या विक्स भी काफ़ी तेज़ी से जंप किया है, सोलह परसेंट विक्स जंप हुआ है। डाउ जोन्स करीब करीब आपका अड़तीस हज़ार के नीचे आ गया है और नैस्डैक भी आप देख सकते हो कि सोलह हज़ार के आसपास ये आ चुका है। करीब करीब 500 पॉइंट के आसपास की गिरावट डाउ जोन्स में देखने को मिली। ऑलमोस्ट हर इंडेक्स एक परसेंट से ज़्यादा गिर के बंद हुआ है। इसका मतलब क्या है, कल हम एक और गैप डाउन ओपनिंग देख सकते हैं। तो वो गैप डाउन ओपनिंग के बाद मार्केट कैसा बिहेव करेगा, that is the important thing. तो अगर हम ऑप्शन चेन डाटा को देखें, ऑप्शन चेन डाटा में हमें क्लियरली दिख रहा है कि जो बाईस छः सौ है और बाईस सात सौ है, ये बेसिकली रेजिस्टेंस बनने वाले हैं, क्योंकि बाईस सात सौ पे तो 83 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हो गया है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली सिंपल सी चीज़ है कि बाईस सात सौ को आप क्रॉस करना थोड़ा सा मुश्किल काम है, ठीक है। बाईस छः सौ की बात करते हैं तो 49 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे कॉल साइड पे, पुट साइड पे 31 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। अब जो इंपॉर्टेंट लेवल रह गया है वो बाईस पाँच सौ ही रह गया है, बाईस छः सौ सात सौ सात सौ हमारे लिए रेजिस्टेंस है, गलती से मिलता है तो वहाँ पे आप डेफिनेटली सेल करके ही काम करिएगा। चार्ट पे वो चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। छः सौ पचास सात सौ का एरिया ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट पे देखो मैंने आपको कुछ पिछले कुछ दिन से एक चार्ट पैटर्न आपको बना के दिखा रहा था कंटिन्यू, ताकि आप डिसीजन ले सके। ये आप देख सकते हो कि बेसिकली यहाँ पे ये गैप अप ओपनिंग हुई थी, गैप अप ओपनिंग के बाद मार्केट कुछ इस तरीके से बिहेव कर रहा था, ठीक है। ये हमारा हाई बना और हमने हाई से हाई मिला के चले, तो इस तरीके से ये सिचुएशन बन रही थी। ये पैटर्न को ये बहुत अच्छी तरीके से मार्केट फॉलो कर रहा था, लोअर हैंड पे आ रहा था तो सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा था और अपर हैंड पे जा रहा था तो रेजिस्टेंस लेके नीचे आ रहा था। सेम चीज़ यहाँ पे भी होती हुई दिखाई दी। मार्केट ने कोशिश करी इसको क्रॉस करने के लिए, लेकिन नहीं, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक शार्प सेलिंग हमें नीचे की तरफ देखने को मिली थी, ठीक है। अब क्लियरली हमें दिख रहा है कि डायरेक्शन अभी भी ऑलमोस्ट जगह है यहाँ पे, अगर हम देखें तो करीब करीब हमारे पास इतनी जगह तो है नीचे तक, ठीक है। तो नीचे तक कहाँ तक इजीली आ सकता है, देखो नीचे आराम से बाईस हज़ार सौ, बाईस हज़ार पचास तक ये इजीली आ सकता है। बाईस हज़ार के नीचे की क्लोजिंग आएगी तभी हम ये मानेंगे कि ये पैटर्न बिल्कुल क्या हो गया है, अब ये इस पैटर्न का पूरा ब्रेकडाउन हो गया है, ठीक है ना। बाईस हज़ार के नीचे की क्लोजिंग आएगी तब, और अगर बाईस हज़ार के नीचे की क्लोजिंग आई तो फिर आप एक्सपेक्ट करिए कि जितना ये यहाँ पे मूव किया था 800 पॉइंट, उतना ही ये नीचे की तरफ जा सकता है, यानी करीब करीब इस लो को ये टेस्ट कर सकता है। तो बाईस हज़ार के नीचे तो हमें बिल्कुल बेरिश रहना है और यहाँ से ये नीचे गिर सकता है। इस चीज़ के लिए हमारे पास जो टारगेट है नेक्स्ट वो बाईस हज़ार सौ, एक सौ पचास, पचास का ये टारगेट हमारे पास निफ्टी में क्लियरली मिल रहा है। शॉर्टर टाइम फ्रेम में अगर हम देखें तो हमारे पास क्या व्यू होना चाहिए, देखो सिंपल सी चीज़ है कि सीधी सी बात है, देखो ये हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन के आएगा बाईस हज़ार छः सौ। तो जब तक बाईस हज़ार छः सौ नहीं निकलता तब तक तो हम बिल्कुल नेगेटिव ही सोचेंगे, कोई भी पुल बैक आता है तो हम कोशिश करेंगे सेल करने की, ठीक है। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। बाईस हज़ार पाँच सौ ब्रेक होता है तो बाईस हज़ार पाँच सौ के नीचे क्लियर कट हमारे पास जो टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए अराउंड बाईस हज़ार तीन सौ पचास का, और बाईस हज़ार तीन सौ पचास के नीचे हमारे पास जो टारगेट होगा वो बाईस हज़ार दो सौ पचास का होगा। इवन बाईस हज़ार पाँच सौ के नीचे सीधा सीधा बाईस हज़ार दो सौ पचास के टारगेट के लिए ही आप ट्रेड करिएगा, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। थोड़ा सा बड़ा टारगेट आपको नीचे के लेवल पे मिल सकता है, ठीक है। सबसे अच्छी ट्रेड क्या है कि मान लीजिए कल ये गलती से फ्लैट खुल जाता है, अगर ये फ्लैट खुल जाता है तो फिर आपको एक अच्छी ट्रेड मिल सकती है। बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाएगा तो ये सारी एनालिसिस एक तरह से इनवैलिड हो जाएगी, क्योंकि अगर ये बाईस हज़ार तीन सौ पे खुल गया या बाईस हज़ार तीन सौ पचास पे खुल गया तो फिर नीचे आपके पास उतनी जगह नहीं बचेगी, तो फिर आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा एक दो दिन का। बट फिलहाल जो सिचुएशन दिख रही है वो यही है कि अगर ये बाईस हज़ार पाँच सौ को ऑन स्क्रीन तोड़ता है तो फिर आपको एक अच्छा खासा नीचे की तरफ डाउन साइड मिल जाएगा निफ्टी के अंदर, ठीक है। बैंक निफ्टी देख लेते हैं, तो बैंक निफ्टी तो बैंक निफ्टी में भी सेम पैटर्न बन रहा है, उस पैटर्न को ही हम बना के देख लेते हैं। देखो ये लो बना, ये लो बना, तो इस तरह की ये सिचुएशन में ये चैनल में ट्रेड कर रहा है, ठीक है, ठीक है। अब ये जाहिर सी बात है जब भी ये अपर हैंड पे जाता है तो वहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आ रहा है, यहाँ पे गया रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आया, यहाँ पे गया रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आया, अब फिर ये धीरे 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 ऊपर तक गया और फिर डेफिनेटली यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करके नीचे तक आने की कोशिश करेगा। तो अब जो इसके लिए टारगेट होगा वो है आपका क्लियरली forty seven five hundred, forty seven five hundred तक ईजिली आ सकता है। इसमें जो मेन इंपॉर्टेंट 500 पॉइंट होंगे वो यही होंगे 48,000 वाले, 48,000 या 47,800 तक। ये जो 700 पॉइंट है इसमें आपको 300-400 पॉइंट कमाने हैं। तो एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, 48,500 के नीचे ये काफ़ी तेज़ी से नीचे जा सकता है, तो उस पर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो अगर हम शॉर्टर टाइम फ्रेम में चलें तो शॉर्टर टाइम फ्रेम में हमें क्या दिख रहा है कि अगर हम देखें यहाँ पे, देखो ये जो लो बना है इस लो के नीचे जाएगा तो हम डेफिनेटली यहाँ पे सेल करेंगे। टारगेट हम थोड़ा सा बड़ा ही लेके चलेंगे, अराउंड 48,163 का, और इसके बाद हमारे पास जो टारगेट होगा वो 48,000, या फिर हम सीधा सीधा हम लेके चल सकते हैं ये वाला लो, ठीक है, 47,900 का, ठीक है। तो 48,500 के नीचे हम इसको सेल की साइड पे ही देखेंगे और करीब करीब ये जो 600 पॉइंट है इसमें 300 पॉइंट कमाने की कोशिश करेंगे। 300 पॉइंट मिल गए हमारा काम हो जाएगा, क्योंकि एक रेंज से दूसरी रेंज तक आएगा। 300 पॉइंट में सफिशिएंट ऑप्शंस के जो प्रीमियम है वो बहुत जंप हो जाते हैं और एक अच्छा खासा Profit मिल जाता है। ऊपर जब तक हम नेगेटिव हैं, जब तक ये दोबारा से 48,700 के ऊपर ट्रेड नहीं करता, जब तक ये 48,700 के ऊपर नहीं ट्रेड करता तब तक हम नेगेटिव हैं। इसके ऊपर ट्रेड करेगा तो थोड़ा साइडवेज जा सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये Nifty Analysis हो गया, bank Nifty Analysis हो गया, जो कि आपके काम आ सकती है। इस वीडियो का मैंने आपको बता ही दिया कि पेड वीडियो जो अगर आप चाहोगे तो मैं बनाऊंगा, नहीं तो कोई ज़्यादा यहाँ पे कोई ऐसा इंटरेस्ट नहीं है जिसको मैं बनाऊँ बनाऊँ। अगर आप चाहोगे तो ज़रूर बनाऊंगा, ठीक है। चार्जेस के 1500 रुपये होंगे, अगर आप इजीली पे कर सकते हो तो ये वीडियो ले सकते हो और कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो बनाऊँ या नहीं बनाऊँ, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।